Hello students, today we start Karnaugh map. Karnaugh map is also called K-map. K-map is a method of simplifying Boolean algebra expressions. K-map की हेल्प से हम क्या कर सकते हैं? मिनिमाइज कर सकते हैं, सिंप्लीफाई कर सकते हैं बूलियन अलजेब्रा एक्सप्रेशंस को। बूलियन एक्सप्रेशंस को हम रिप्रेजेंट करते हैं सम ऑफ प्रोडक्ट या प्रोडक्ट ऑफ सम मेथड से, जो हमने लास्ट वीडियो में कवर किया है। के मैप आपके पास डेवलप किसने इंट्रोड्यूस किया था? मॉरिस कार्नॉग ने 1953 में। के मैप की हेल्प से हम मिनिमाइज करते हैं बूलियन एक्सप्रेशंस को। फोर वेरिएबल तक तो हम वेरी इजीली, बहुत आसानी से हम उसको मिनिमाइज कर लेते हैं, और जो मैक्सिमम नंबर ऑफ वेरिएबल्स हैं जिनको हम मिनिमाइज कर सकते हैं के मैप से, वो आपके पास क्या है? सिक्स। हम सिंप्लीफिकेशन से पहले देखेंगे कि के मैप एक्चुअली होता क्या है। तो के मैप क्या है आपके पास? K map is basically diagram. K map एक डायग्राम है जो किससे बना होता है? स्क्वायर से। और यहाँ पर जो हर एक स्क्वायर है वो क्या रिप्रेजेंट करता है? या तो मीन टर्म या मैक्स टर्म। मीन टर्म अगर हम एसओपी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो क्या रिप्रेजेंट करेगा? हर एक स्क्वायर मीन टर्म। और अगर हम पीओएस रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो आपके पास क्या रिप्रेजेंट करेगा? मैक्स टर्म। इसमें अगर हमारे पास एन नंबर ऑफ वेरिएबल्स हैं तो हमारे पास नंबर ऑफ स्क्वायर्स कितने होंगे? Two raise to the power n. जैसे अगर हमारे पास टू वेरिएबल है, अगर मेरे पास दो वेरिएबल हैं तो आपके पास नंबर ऑफ स्क्वायर्स कितने होंगे? Two raise to the power two, that is four. अगर थ्री वेरिएबल है तो हमारे पास कितने होंगे? Two raise to the power three is equals to eight. And if we have four variables then two raise to the power four sixteen. तो एन वेरिएबल्स के लिए हमारे पास कितने स्क्वायर्स होंगे? Two raise to the power n. और ये आपके पास क्या है कि जो के मैप है वो आपके पास फोल्डेबल होता है। फोल्डेबल मीन्स हम उसको हॉरिजॉन्टली भी फोल्ड कर सकते हैं और उसको वर्टिकली भी फोल्ड कर सकते हैं। और after foldable it looks like a sphere. इसमें जो सेकंड आपके पास इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो क्या है? सेकंड इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये क्या कह रहा है कि every two adjacent squares of the K map have a difference of one bit including corners. ये आपको समझ में आएगा जब हम थ्री वेरिएबल के मैप को रिप्रेजेंट करेंगे। अब हम स्टार्ट करते हैं टू वेरिएबल के मैप से। टू वेरिएबल के मैप देखो, in this we take two variables that are x and y. हमने दो वेरिएबल ले लिए, कौन कौन से? एक्स और वाई। यहाँ पर सबसे पहले हमने रिप्रेजेंट किया है एक्स की पॉसिबल वैल्यूज़ और यहाँ पर रिप्रेजेंट किया है वाई के पॉसिबल वैल्यूज़। तो एक्स की पॉसिबल वैल्यूज़ आपके पास क्या हो सकती है? या तो ज़ीरो या वन। ऐसे ही वाई के आपके पास क्या वैल्यूज़ हो सकती हैं? या ज़ीरो या वन। तो ज़ीरो को हम एसओपी में किससे रिप्रेजेंट करते हैं? कॉम्प्लीमेंट से। और वन को किससे रिप्रेजेंट करते हैं? नॉर्मल वेरिएबल से। तो यहाँ पर जो आपके पास फर्स्ट स्क्वायर है, फर्स्ट स्क्वायर में आपके पास एक्स की वैल्यू क्या रहेगी? ज़ीरो, वाई की वैल्यू क्या रहेगी? ज़ीरो। तो यहाँ पर आप इसको रिप्रेजेंट करोगे या तो मीन टर्म ज़ीरो से या आपके पास डिजिटल इक्वलेंट ज़ीरो से, या आप रिप्रेजेंट करोगे इसके कॉरस्पॉन्डिंग जो भी आपके पास मीन टर्म इस एक्सप्रेशन से आएगी। क्या आएगी? X complement and Y complement. ऐसे ही आपके पास जो नेक्स्ट है, नेक्स्ट स्क्वायर है, इसमें नेक्स्ट स्क्वायर के लिए देखो आपके पास एक्स की वैल्यू क्या रहेगी? ज़ीरो, वाई की वैल्यू क्या हो जाएगी? वन। इससे जो आपके पास नेक्स्ट है इसमें एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी? वन, वाई की वैल्यू यहाँ से क्या आ जाएगी? ज़ीरो। ऐसे ही जो आपके पास नेक्स्ट वन है इसमें आपके पास एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी? वन, वाई की वैल्यू क्या हो जाएगी? वन। तो इस वे से आप रिप्रेजेंट करते हो टू वेरिएबल के मैप। ये तो था आपके पास एसओपी के लिए। ऐसे ही हम किसके लिए रिप्रेजेंट कर सकते हैं? पीओएस के लिए। तो पीओएस आपके पास क्या है? जस्ट एसओपी का अपोजिट होता है। तो यहाँ पर भी हम रिप्रेजेंट तो वही करेंगे कि एक्स की पॉसिबल वैल्यूज़ और वाई की पॉसिबल वैल्यूज़, हमने दोनों रिप्रेजेंट कर ली। यहाँ पर एक्स की पॉसिबल वैल्यूज़ क्या हो सकती हैं? ज़ीरो और वन। ऐसी वाई की पॉसिबल वैल्यूज़ क्या हो सकती हैं? ज़ीरो और वन। पर पीओएस में हम क्या रिप्रेजेंट करते हैं? एक्स को रिप्रेजेंट करते हैं, ज़ीरो को रिप्रेजेंट करते हैं एक्स से और वन को रिप्रेजेंट करते हैं कॉम्प्लीमेंट से। मीन्स ज़ीरो को रिप्रेजेंट करेंगे हम नॉर्मल वेरिएबल से और वन को रिप्रेजेंट करेंगे हम कॉम्प्लीमेंट से। इसलिए हमने यहाँ पर क्या रिप्रेजेंट कर दिया? एक्स और वाई, एक्स को यहाँ पर क्या रिप्रेजेंट कर दिया? वाई को। और अब यहाँ पर हम क्या रिप्रेजेंट करेंगे? जो नेक्स्ट रिप्रेजेंट करेंगे, इनमें जो स्क्वेयर्स हैं, यहाँ पर स्क्वेयर्स में हम रिप्रेजेंट करेंगे मैक्स टर्म। तो मैक्स टर्म आपके पास क्या होगी? देखो यहाँ से एक्स की वैल्यू आई ज़ीरो, यहाँ से एक्स वाई की वैल्यू क्या आई? वन। तो आपके पास क्या रिप्रेजेंट हो जाएगा? एक्स और वाई। जो नेक्स्ट वन है उसमें क्या हो जाएगा आपके पास? एक्स और वाई कॉम्प्लीमेंट। इससे जो नेक्स्ट है उसमें क्या हो जाएगा? एक्स की वैल्यू भी क्या रहेगी? वन, और वाई की वैल्यू क्या रहेगी? एक्स की वैल्यू क्या रहेगी? वन, वाई की वैल्यू क्या रहेगी? ज़ीरो। तो आपके पास क्या रिप्रेजेंट हो जाएगा? एक्स कॉम्प्लीमेंट और वाई। जो लास्ट वन है उसमें क्या रिप्रेजेंट हो जाएगा? एक्स कॉम्प्लीमेंट और वाई कॉम्प्लीमेंट। तो ऐसे आप रिप्रेजेंट कर सकते हो। एक आपने रिप्रेजेंटेशन की थी एसओपी के लिए, एक रिप्रेजेंटेशन की थी पीओएस के लिए। ये तो थी आपके पास टू वेरिएबल के लिए। अब हम देखेंगे थ्री वेरिएबल के लिए। थ्री वेरिएबल में भी हम दोनों रिप्रेजेंटेशन देखेंगे, एसओपी की भी और पीओएस की भी। अब इसमें देखो आपके पास जो थ्री वेरिएबल्स है जब हम रिप्रेजेंट करते हैं, हमने सभी पॉसिबल वैल्यूज़ लेनी है। यहाँ पर देखो हमने रिप्रेजेंट कर दिया, थ्री वेरिएबल लेंगे तो एक्स हमने रिप्रेजेंट कर दिया रो में, वाई जेड रिप्रेजेंट कर दिया आपने कॉलम में। तो एक्स की वैल्यूज़ क्या क्या होंगी? ज़ीरो और वन दोनों रिप्रेजेंट कर दिए हमने। अब वाई जेड की वैल्यू देखो, हम ऑल पॉसिबल केसेस लेंगे तो वाई जेड की वैल्यूज़ क्या हो सकती है?
आपके पास ज़ीरो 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 वन। अब यहाँ पे जो ये मेन है, मैंने यहाँ पर वन वन क्यों लिखा है इंस्टेड ऑफ वन ज़ीरो? इसके लिए देखो हमने यहाँ पर एक सेकेंड पॉइंट पढ़ा था, उसमें हमने क्या कहा था कि every two adjacent squares of the K map have a difference of one bit including corners. कि जो भी मेरे पास दो एडजेसेंट स्क्वायर्स होंगे के मैप के, उनका डिफरेंस कितना होना चाहिए, सिर्फ वन बिट का। अब यहाँ पर आओ, अब ये देखो ज़ीरो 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 वन, इनमें डिफरेंस कितना है वन बिट का, is it is okay. Next one देखो zero zero sorry zero one one one. अब यहाँ पे देखो यहाँ पर कितना डिफरेंस है वन बिट का, क्योंकि ज़ीरो से क्या चेंज हो गया वन, और वन में कोई चेंज नहीं, वन से क्या आया वन। अगर मैं यहाँ पर वन वन ना लिख के अगर हम अपने नॉर्मल पैटर्न से चलें तो मैं यहाँ पर क्या लिखना चाहिए, मेरा यहाँ पर क्या आना चाहिए वन ज़ीरो, और यहाँ पर क्या आना चाहिए वन वन। तो यही कन्फ्यूज़न ज़्यादातर हमें रहती है कि हम ऐसा क्यों लिखते हैं। यहाँ पर देखो हमने स्टार्ट किया ज़ीरो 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 वन, अगर हम नॉर्मल रूटीन से चलें तो हमारे पास यहाँ पर क्या आना चाहिए वन ज़ीरो, और यहाँ पर क्या आना चाहिए वन वन, क्योंकि हम रिप्रेजेंट करते हैं ज़ीरो वन टू थ्री, इस टाइप से रिप्रेजेंट करते हो। पर मैं क्या कह रही हूँ कि यहाँ पर हम वन ज़ीरो ना लिख के क्या लिखेंगे वन वन। अगर मैं यहाँ पर वन ज़ीरो लिखती हूँ तो आप चेंज देखना, हमारे पास टू बिट का चेंज आएगा, क्योंकि ये देखो ये किससे चेंज हो जाएगा, ज़ीरो किससे चेंज हो गया वन से, और वन किससे चेंज हो गया ज़ीरो से। तो एक तो आपके पास यही वायलेशन हो गया कि आपके पास दो बिट चेंज हो गई। फिर नेक्स्ट देखो, अगर मैं यहाँ पे वन वन लिखती हूँ तो इसमें और इसमें चेंज देखना, यहाँ पर वन वन है और यहाँ पर क्या है ज़ीरो ज़ीरो, तो आपके पास कितने बिट का चेंज हो गया, टू बिट का अगेन चेंज हो गया। तो अगर हम इस पैटर्न में लिखते हैं तो हमारे पास इन दोनों में सेकंड और थर्ड में एंड थर्ड और सॉरी फोर्थ और फर्स्ट में आपके पास क्या आता है, वायलेशन आता है कि हमारे पास दो एडजेसेंट स्क्वायर्स का डिफरेंस कितना होना चाहिए वन बिट का। तो अगर हम नॉर्मल रूटीन से चलते हैं तो हमारे पास ये वर्क नहीं करता, हमारे पास रिजल्ट अप्रोप्रिएट नहीं आता, इसलिए हम इसमें कैसे मेंशन करते हैं zero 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 one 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 zero. एक इसमें यही इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो हमें याद रखना है कि हम इसमें zero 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 one one zero वन वन नहीं लिखते, हम क्या लिखते हैं? Zero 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 one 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 zero. जब ये आपके पास क्लियर है तो सिंपली आपको क्या करना है, रिप्रेजेंट करना है। एक्स की वैल्यूज़ देखो यहाँ पर क्या हो गई, एक्स कॉम्प्लीमेंट एक्स, यहाँ पर वाई की कई, वाई जेड की क्या वैल्यूज़ हो गई, Y complement Z complement, Y complement Z, Y Z and Y Z complement. फिर हम क्या लिखेंगे इनके कॉरस्पॉन्डिंग हर एक स्क्वायर में मीन टर्म, क्योंकि हम किसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं, एसओपी को। फर्स्ट वन स्क्वायर में देखो, फर्स्ट वन स्क्वायर में आपके पास क्या आएगी, रो से तो आएगा एक्स कॉम्प्लीमेंट और यहाँ पर कॉलम से आएगा वाई कॉम्प्लीमेंट जेड कॉम्प्लीमेंट। तो यहाँ पर क्या हो गया complete, X complement Y complement Z complement. ऐसे ही आप सारे लिख दोगे कि आपके पास रो से क्या आया और कॉलम से क्या आया, उसके कॉरस्पॉन्डिंग आप सारी वैल्यूज़ लिख दोगे। तो आपके पास कौन कौन सी वैल्यूज़ आएंगी, zero zero one three two, यहाँ पर थ्री आएगा, ये हम पहले बता चुके हैं कि क्यों आएगा। Then four five और यहाँ पर देखो सेवन आएगा, सिक्स नहीं आएगा क्योंकि यहाँ पर वन वन है और यहाँ से क्या आया, वन वन आया, इसलिए यहाँ पर क्या आएगा आपके पास सेवन आएगा और यहाँ पर क्या आएगा, सिक्स आएगा। तो अब आपको क्लियर हो गया होगा कि यहाँ पर हमने जो सेकंड पॉइंट कहा था कि every two adjacent squares of the K map have a difference of one bit including corner, वो हमने क्यों कहा था, क्योंकि अगर हम वन वन यहाँ पर ले लेते हैं, वन वन अगर हम यहाँ पे लेते हैं लास्ट में, मीन्स अगर हम लेते हैं zero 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 one one zero one one, तो हमारे पास जो ये सेकंड प्रॉपर्टी है हमारी, ये क्या होती है, वायलेट होती है। हमारे पास इनका स्क्वायर वन बिट, इनका डिफरेंस वन बिट नहीं आता, इसलिए हम इसको ऐसे नहीं लेते। ये था आपके पास टू वेरिएबल के मैप का रिप्रेजेंटेशन, ये है थ्री वेरिएबल के मैप का रिप्रेजेंटेशन। नेक्स्ट हम देखेंगे थ्री वेरिएबल के मैप का रिप्रेजेंटेशन पी यू एस के लिए। पी यू एस के लिए सिंपल आपके पास यही सारी जो आप रिप्रेजेंटेशन हो सेम रहती है। सिंपली आपके पास क्या हो जाता है कि इसमें हम ज़ीरो को रिप्रेजेंट करेंगे नॉर्मल वेरिएबल से और वन को रिप्रेजेंट करेंगे, वन को रिप्रेजेंट करेंगे कॉम्प्लीमेंट से। तो यहाँ ज़ीरो है, ज़ीरो को रिप्रेजेंट करेंगे एक्स से और वन को रिप्रेजेंट करेंगे एक्स कॉम्प्लीमेंट से। ऐसे ही आपके पास इसमें भी सेम पैटर्न रहेगा, zero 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 one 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 zero. Means अगर आपको कहीं पे भी के मैप में रिप्रेजेंट करना है तो उसकी जो एडजेसेंट वैल्यूज़ हैं, एडजेसेंट स्क्वायर्स की जो वैल्यूज़ हैं वो आपके पास क्या है, सिर्फ वन बिट से डिफर करेंगे। तो इसलिए हमारे पास यही पैटर्न रहेगा हमेशा, zero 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 one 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 zero, इसमें गलती नहीं होनी चाहिए। अगर आप यहाँ पर मिस्टेक करते हो तो आपके आंसर अप्रोप्रिएट नहीं आएंगे, तो यहाँ पर हमारे पास मिस्टेक नहीं होनी चाहिए।
और अगर यहाँ पर हम पी ओ एस रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो पी ओ एस आपको पता है कि हम पी ओ एस में क्या करते हैं, मैक्स टर्म्स रिप्रेजेंट करते हैं, ज़ीरो को रिप्रेजेंट करते हैं नॉर्मल से, इसलिए हमने यहाँ पर लिखा है वाई और जेड, और हम पहले क्या करते हैं सम, फिर हम उसका क्या करते हैं प्रोडक्ट। वाई और जेड, यहाँ पर क्या आ जाएगा वाई और जेड कॉम्प्लीमेंट, यहाँ आ जाएगा वाई कॉम्प्लीमेंट और जेड कॉम्प्लीमेंट, यहाँ पर आ जाएगा वाई कॉम्प्लीमेंट और जेड। इस टाइप से आप इसको क्या करते हो, रिप्रेजेंट करते हो। अब यहाँ पर नेक्स्ट देखो आपके पास यहाँ पर क्या रिप्रेजेंट हो जाएगा, एक्स और वाई और जेड, कि यहाँ पे जो आपके पास रो से आया है और जो कॉलम से आया है, इसी टाइप से आप सारे रिप्रेजेंट कर दोगे, रो से और कॉलम से जो भी आपके पास आया है। नेक्स्ट हम करेंगे फोर वेरिएबल के मैप। देखो फोर वेरिएबल के मैप में मेरे पास एन की वैल्यूज़ क्या हो जाएगी, फोर। अगर एन की वैल्यू फोर है तो आपके पास नंबर ऑफ स्क्वायर्स कितने होंगे, two raise to the power n. Here the value of n is four, it means two raise to the power four is equals to sixteen. कितने स्क्वायर हो जाएंगे, सिक्सटीन। अब सिक्सटीन स्क्वायर को रिप्रेजेंट करना है तो मैंने दो वेरिएबल यहाँ पे ले लिए, दो वेरिएबल यहाँ पे ले लिए, ए बी सी डी। अब यहाँ पर सभी पॉसिबल वैल्यूज़ लिखोगे ए बी की और सी डी की। यहाँ पर सबसे पहले हमने वैल्यूज़ लिख ली ए बी की, तो ए बी की वैल्यूज़ क्या होंगी, zero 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 one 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 zero. ये दोबारा बताने की ज़रूरत ना पड़े, यहाँ पर हमारे पास क्या रिप्रेजेंट करेंगे हम, वन वन। रीज़न अब आपको पता है कि यहाँ पर हम वन वन क्यों रिप्रेजेंट करते हैं, क्योंकि जो भी एडजेसेंट स्क्वायर्स हैं, एडजेसेंट स्क्वायर आपके पास कितने से डिफर करने चाहिए, ओनली वन बिट से। तो यहाँ पर कभी भी मिस्टेक नहीं होनी चाहिए आपकी। Zero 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 one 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 zero, ऐसे ही आपके पास रिप्रेजेंट होगा। यहाँ पर, यहाँ पर क्या रिप्रेजेंट होगा, zero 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 one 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 zero. तो आप यहाँ पर सभी पॉसिबल जो वैल्यूज़ हैं वो हमने लिख ली है। और यहाँ पर हम रिप्रेजेंट करेंगे सबसे पहले P O S, sorry S O P, फिर हम देखेंगे पी ओ एस। जब एस ओ पी रिप्रेजेंट की है तो यहाँ देखो हमने क्या लिख लिया, A complement B complement, A complement B, A B, A B complement. यहाँ पर C complement D complement, C complement D, C D, C D complement, ऐसे हमने रिप्रेजेंट कर लिया। फिर यहाँ पर जो बिगनर्स हैं वो एकदम से आपको याद नहीं होता ज़ीरो वन थ्री टू इस टाइप से, जैसे जैसे आप जितनी प्रैक्टिस करोगे उतनी क्लैरिटी आपको आती जाएगी। यहाँ पर स्टार्टिंग में आप इसको बिल्कुल प्रॉपर ऐसे ही मेंशन कर लेना कि यहाँ से आपके पास क्या आया ज़ीरो ज़ीरो, यहाँ से क्या आया ज़ीरो ज़ीरो, तो ये आपके पास क्या बन गया ज़ीरो। यहाँ से इस वाली रो में आपके पास क्या है ज़ीरो ज़ीरो रहेंगे वैल्यू ए बी की, और सी डी की चेंज होंगी। सी डी की पहले आएगी ज़ीरो ज़ीरो, फिर आएगी ज़ीरो वन, फिर आएगी वन वन, फिर आएगी वन ज़ीरो। तो यहाँ पर इसलिए आपके पास क्या हो गया ज़ीरो वन थ्री टू। ऐसे ही आप यहाँ पे लिख लोगे zero one zero zero, zero one zero one, zero one one one, zero one one zero. तो यहाँ पर हमारे पास क्या वैल्यूज़ आ गई फोर फाइव सेवन सिक्स। फिर नेक्स्ट देखो, ज़्यादातर गलतियाँ यहाँ पर करते हो यहाँ पर आपके पास क्या आएगा? Twelve, thirteen, fifteen, fourteen. Routine में हम यहाँ पर क्या लिख देते हैं? एट, नाइन, इलेवन, टेन। तो ये मिस्टेक नहीं होनी चाहिए। और ये वैसे भी बहुत ईजी है, अगर आप यहाँ से भी देख सकते हो। यहाँ से देखो वैल्यू क्या रहेगी? वन वन। यहाँ से देखो वैल्यू क्या आएगी? ज़ीरो ज़ीरो। तो ये आपके पास क्या बन गया? वन वन ज़ीरो ज़ीरो। और वन वन ज़ीरो ज़ीरो आपके पास किसके इक्विवेलेंट होता है? कैसे देखते हैं? ये हमारे पास क्या वैल्यू होती है? ये होता है वन, ये होता है टू, ये होता है फोर, ये होता है एट। तो जहाँ पर हमारे पास वन वन है उन दोनों को ऐड कर दो, तो किस किस वैल्यूज़ पे है? एट प्लस फोर। तो एट प्लस फोर क्या हो गया? ट्वेल्व। तो इसलिए यहाँ पर क्या वैल्यू आ गई? ट्वेल्व। ऐसे ही आप इसकी वैल्यू देख लोगे क्या आएगी? थर्टीन, फिफ्टीन, फोर्टीन। तो ऐसे आप रिप्रेजेंट कर दोगे। तो यहाँ पे अगर मैं इसके कॉरस्पॉन्डिंग मीन टर्म लिखना चाहती हूँ, यहाँ पर अगर मैं मीन टर्म लिखूँ तो मेरे पास मीन टर्म क्या आएगी? A complement, B complement, C complement, D complement. तो बीच में से आप कोई भी पिक कर सकते देख सकते हो। सपोज मैं इसके इसके कॉरस्पॉन्डिंग मीन टर्म लिखना चाहती हूँ तो यहाँ पे क्या आएगी? A complement B, C complement D. तो ये आपके पास रिप्रेजेंट हो गया फोर वेरिएबल के मैप किसके लिए? एसओपी के लिए। ऐसे ही हम पीओएस के लिए रिप्रेजेंट कर सकते हैं। पीओएस के लिए क्या रहेगा? देखो ये तो सेम ही रहेगा, क्या? Zero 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 one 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 zero, ऐसे ही यहाँ पर रहेगा zero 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 one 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 zero. Simply इसमें आपके पास डिफरेंस कहाँ पर आता है कि ज़ीरो को रिप्रेजेंट करते हैं हम नॉर्मल वेरिएबल से और वन को रिप्रेजेंट करते हैं हम कॉम्प्लीमेंट से। और इसमें हम पहले क्या करते हैं सम, फिर क्या करते हैं प्रोडक्ट। तो इसलिए यहाँ पर क्या आएगा? सी और डी, सी और डी कॉम्प्लीमेंट, सी कॉम्प्लीमेंट और डी कॉम्प्लीमेंट, सी कॉम्प्लीमेंट और डी। और यहाँ पर हम क्या रिप्रेजेंट कर देंगे? हर एक स्क्वायर इसमें क्या रिप्रेजेंट करेगा? हर एक स्क्वायर रिप्रेजेंट करेगा मैक्स टर्म, क्योंकि हम किसके लिए कर रहे हैं? पीओएस के लिए। अगर हम एसओपी के लिए करते हैं तो हर एक स्क्वायर आपके पास क्या रिप्रेजेंट करता है? मीन टर्म, जिसको हम स्मॉल एम से लिखते हैं। अगर हम पीओएस के लिए करते हैं तो वो किसको करता है? मैक्स टर्म, जिसको हम किससे लिखते हैं? कैपिटल एम से लिखते हैं। तो ये थे आपके पास कि हम के मैप को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि हम के मैप की हेल्प से अपने एक्सप्रेशन को सिंप्लीफाई कैसे करते हैं। Okay, thank you.